सोचिए कैंसर का इलाज अगर एस्पिरिन की दवा जितना सस्ता हो जाता तो दुनिया में क्या होता? एक इनकलाब आ जाता, फिर लाखों जिंदगी को आसानी से बचाया जा सकता था। पूरी इंसानियत के ऊपर एक एहसान होता। लेकिन ये सपना हकीकत की लेबोरेटरी में अमली जामा पहनने के लिए आगे बढ़ता कि उससे पहले ही हादसों का शिकार हो गया। कहानी कुछ यूं है। sameera moussa नाम की एक मुस्लिम साइंटिस्ट हुई हैं। वो कैंसर के इलाज को एस्पिरिन जितना सस्ता बना देने के लिए काम कर रही थी, लेकिन एक सड़क हादसे में उनकी मौत हो गई। कहा जाता है कि इसराइल और दवा कंपनियों की साजिश का वह शिकार हुई। उन्हें जानबूझकर मरवा दिया गया। दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Talented Muslims और आज की सीरीज में हम sameera moussa की कहानी सुनेंगे। समीरा 3 मार्च 1917 को पैदा हुई थी मिस्र में, वहां की राजधानी काहिरा के उत्तर में बसे गरबिया गवर्नेट में। अभी समीरा ने जवानी की दहलीज पर कदम भी नहीं रखा था कि मां का कैंसर से इंतकाल हो गया। ये भी वजह थी कि उन्होंने कैंसर के इलाज को अपनी जिंदगी का मिशन बना लिया। उनकी फैमिली काहिरा आ गई, जहां से उन्होंने आगे की पढ़ाई की। खुदा ने समीरा को काफ़ी जहानत बख्शी थी। हर क्लास में टॉप करती रहीं। 16 साल की उम्र में ही अलजेब्रा पर एक किताब लिख दी। उनकी जहानत को देखते हुए काहिरा यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल गया। वहां भी उन्होंने फर्स्ट पोजीशन हासिल की। उन्नीस सौ उनतालीस में रेडियोलॉजी में बीएससी किया, फिर एक्सरे रेडिएशन के असर पर रिसर्च शुरू किया। बीएससी करने के बाद मूसा काहिरा यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर बन गईं। वह मिस्र की पहली खातून थी जिन्होंने ये पोजीशन हासिल किया। फिर उन्होंने एटॉमिक रेडिएशन में पीएचडी किया। ऐसा करने वाली भी वह पहली खातून थी। प्रोफेसर के तौर पर अपनी खिदमत देने के अलावा उन्होंने कैंसर अस्पताल में नौकरी भी कर ली। वहां मुफ्त में कैंसर मरीजों का इलाज करती। उन्होंने कहा था कि वह चाहती है कि कैंसर का न्यूक्लियर से इलाज हो और एस्पिरिन जितना सस्ता। अपनी मां की मौत का उन्हें बहुत गम था, इसलिए उन्होंने न्यूक्लियर रेडिएशन के अपने नॉलेज का इस्तेमाल कैंसर के इलाज के लिए किया। उन्होंने इस बात पर रिसर्च किया कि कैसे कॉपर के परमाणुओं को तोड़कर सस्ती एक्सरे हासिल किया जाए। इस वजह से उन्हें मदर ऑफ एटॉमिक एनर्जी के नाम से जाना जाने लगा। वह मिस्र की पहली न्यूक्लियर साइंटिस्ट बन गई और एटॉमिक रेडिएशन में पीएचडी किया। एटॉमिक एनर्जी की फील्ड में उनके शानदार काम की वजह से उन्हें उन्नीस सौ इक्यावन में फुलब्राइट स्कॉलरशिप अवार्ड की गई। वह अमेरिका की शहरी नहीं थी, इसके बाद भी उन्हें अमेरिका के अलग अलग एटॉमिक इंस्टीट्यूट का दौरा करने दिया गया। करीब ही था कि कैंसर के इलाज की फील्ड में वह कुछ बड़ा करती, इससे पहले ही एक हादसे का शिकार हो गई। 5 अगस्त उन्नीस सौ इक्यावन को कैलिफोर्निया में उनकी कार हादसे में मौत हो गई। उनकी मौत बहुत ही रहस्यमय तरीके से हुई। पुलिस जब हादसे की जगह पर पहुंची तो ड्राइवर नहीं मिला। इन सब वजहों से माना गया कि इसके पीछे इसराइल की बदनाम ए जमाना खुफिया एजेंसी मोसाद का हाथ था। ऐसा माना जाता है कि कैंसर का इलाज ही उनकी मौत की वजह बनी। दुनिया के दवा माफिया को ये पसंद नहीं था कि कैंसर जैसी बीमारी का इलाज सस्ता हो जाए और उन लोगों ने मोसाद को समीरा की सुपारी दे दी।
दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर कहानी पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। साथ ही हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लें और बेल के आइकॉन को भी दबा दें ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज।